अब हम आपको Zee News की उस मुहिम के बारे में बताएंगे जिसे आज एक वर्ष पूरा हो गया है। ये मुहिम भारत के महान गणितज्ञ radhanath sikdar के बारे में थी, जिन्होंने वर्ष 1852 में पहली बार दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत Mount Everest की ऊंचाई को मापा था। लेकिन अंग्रेजों ने उन्हें इसका श्रेय नहीं दिया और इस पर्वत चोटी का नामकरण जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर कर दिया और इसीलिए आज आप इसे Mount Everest के नाम से जानते हैं। और जॉर्ज एवरेस्ट वो थे जिन्होंने ना तो Mount Everest कभी देखा था और ना ही उन्हें Mount Everest के बारे में कोई जानकारी थी। सोचिए, तो भी उनके नाम पर इस चोटी का नाम रखा गया। अंग्रेजी सरकार में सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया रहे सर जॉर्ज एवरेस्ट का आज ही के दिन वर्ष 1866 में निधन हुआ था, यानी आज उनकी पुण्यतिथि है। और पिछले साल इसी मौके पर हमने भारत में Mount Everest का नाम बदलकर mount sikdar रख देने की मुहिम चलाई थी। nepal और तिब्बत की सीमा पर मौजूद Mount Everest का नाम तिब्बती भाषा में चोमोलुंगमा है, जबकि nepal के लोग इसे sagarmatha कहते हैं। लेकिन भारत और बाकी पूरी दुनिया में ये Mount Everest के नाम से ही जानी जाती है, उसी के नाम से प्रसिद्ध है। पिछले साल जब हमने ये मुद्दा उठाया तब हमने अपने nepal के दर्शकों को यह स्पष्ट किया था कि हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे कि nepal को भी इस पर्वत का नाम mount sikdar कर देना चाहिए। हमारी मांग सिर्फ ये थी कि जैसे nepal इसे अपने नाम से जानता है, sagarmatha के नाम से जानता है, चीन इसे अपने नाम से जानता है, वैसे ही भारत में भी इसे mount sikdar के नाम से पहचान मिलनी चाहिए, ना कि mount Everest के नाम से। Mount Everest की ऊंचाई का आधिकारिक आकलन पहली बार ब्रिटिश राज में सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा किया गया था। इस एजेंसी की स्थापना भारत का आधिकारिक मानचित्र बनाने के लिए, नक्शा बनाने के लिए की गई थी। वर्ष 1830 में Sir George Everest Survey of India के डायरेक्टर बने थे और वर्ष 1831 में उन्होंने पश्चिम बंगाल के एक गणितज्ञ radhanath sikdar को सर्वे ऑफ इंडिया में कंप्यूटर के पद पर नियुक्त किया था। उस समय कंप्यूटर का मतलब होता था जो कंप्यूट, गणनाएं करने वाले लोगों को कंप्यूटर कहा जाता था। उस समय सारी गणनाएं इंसान ही किया करते थे, इसलिए ऐसे लोगों को सर्वे ऑफ इंडिया में कंप्यूटर कहते थे, क्योंकि कंप्यूटर का मूल काम भी गणना करना ही होता है। इसलिए कंप्यूटर इंसान भी हो सकता है और कंप्यूटर मशीन भी हो सकती है। वर्ष 1852 में radhanath sikdar ने पीक 15 नामक पर्वत शिखर को मापने का काम शुरू किया। उस समय Mount Everest को इसी नाम से जाना जाता था। इसका नाम Mount Everest नहीं था बल्कि पीक 15 था। तब विदेशियों को nepal की सीमा में दाखिल होने की इजाजत नहीं थी, इसलिए एक विशेष उपकरण की मदद से radhanath sikdar ने पीक 15 की ऊंचाई 8,848 मीटर रिकॉर्ड की। सर्वे ऑफ इंडिया के तत्कालीन डायरेक्टर एंड्रयू स्कॉट वॉ ने 4 वर्ष तक radhanath sikdar के आकलन की जांच की। Andrew Scott sir George Everest के साथ काम कर चुके थे और उन्हें अपना गुरु मानते थे और इसीलिए उन्होंने पीक 15 पर्वत शिखर का नाम Mount Everest रखने का प्रस्ताव ब्रिटेन की रॉयल ज्योग्राफिकल सोसाइटी को भेज दिया।
ये कहते हुए कि इसका नाम सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा जाए। यानी radhanath sikdar से Mount Everest की आधिकारिक ऊंचाई मापने का श्रेय छीन लिया गया और दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर का नामकरण एक अंग्रेज के नाम पर कर दिया गया और वो आज भी ऐसा ही है। ब्रिटिश सरकार ने इस जानकारी को छिपाने की पूरी कोशिश की, लेकिन इसके बावजूद radhanath sikdar की महान खोज को छिपाया नहीं जा सका। इसी साल जनवरी महीने में मैं खुद Mount Everest से आपके लिए mount sikdar का विचार लेकर आया था और वहां से देश के असली नायक radhanath sikdar के बारे में हमने आपको सारी जानकारी दी थी, जिसे हमारे देश के इतिहासकारों ने कभी लोगों को बताया नहीं। सोचिए कितनी बड़ी विडंबना है कि इस देश के इतिहासकारों ने बाबर, अकबर और औरंगजेब जैसे मुगल शासकों पर तो सैकड़ों पुस्तकें लिखी, हजारों, लेकिन radhanath sikdar के बारे में उन्होंने देश को कुछ नहीं बताया। आज जब इस मुहिम को एक वर्ष पूरा हो चुका है और भारत में अब भी Mount Everest अंग्रेजों की गुलामी याद दिलाता है, तब आपको हमारी उस रिपोर्ट के अंश आज जरूर देखने चाहिए जो हमने Mount Everest पर जाकर आपके लिए तैयार की थी।
इस जगह से मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि Mount Everest पर भारत का भी दावा होना चाहिए। ये Mount Everest को अप्रोच करने के दो तरीके हैं, एक nepal के ज़रिए जहां से हम आए हैं, और इसके पीछे एक और रास्ता आता है, वो चाइना से आता है। और चाइना से क्या, असल में तिब्बत से आता है, लेकिन तिब्बत को चाइना अपना मानता है, इसलिए इसके पीछे का जो पॉइंट है, इस पहाड़ के पीछे, वहाँ से आप चाइना के ज़रिए भी Mount Everest पर आ सकते हैं और यहाँ के ज़रिए भी आ सकते हैं। आज मैं यहाँ आपको खड़े होकर ये बताना चाहता हूँ कि Mount Everest का भारत के साथ क्या कनेक्शन है। वर्ष 1852 में radhanath sikdar वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने Mount Everest की ऊंचाई को नापा था 1852 में। और सर्वे ऑफ इंडिया जो डिपार्टमेंट था उन्होंने उन्हें ये काम दिया था radhanath sikdar को कि आप जाइए और Mount Everest की ऊंचाई को नाप कर आइए। और radhanath sikdar ने इस ऊंचाई को नापा और वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1852 में, वो बंगाल के बहुत मशहूर गणितज्ञ थे, जिन्होंने इसकी ऊंचाई नापी। आज हम ये कहना चाहते हैं कि इस चोटी का नाम Radhanath Sikdar के नाम पर होना चाहिए था। और यहाँ आकर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये कहना चाहता हूँ कि इस चोटी का नाम radhanath sikdar के नाम पर ही होना चाहिए और भारत को इसके लिए एक मुहिम चलानी चाहिए, भारत के लोगों को इसके लिए एक मुहिम चलानी चाहिए और हमें भी Mount Everest पर अपना दावा पेश करना चाहिए पूरी दुनिया के सामने। तो आज मैं यहाँ radhanath sikdar साहब को याद कर रहा हूँ आप सबके बिहाफ पर, हर भारतीय की तरफ से, कि radhanath sikdar साहब ने इस ऊंचाई को, इस Mount Everest चोटी की ऊंचाई को उन्होंने नापा पहली बार, इतना बड़ा काम किया उन्होंने। और हमें ऐसा लगता है कि इस Mount Everest का नाम mount sikdar होना चाहिए। जाने का मन यहाँ से बिल्कुल नहीं कर रहा है। यह हमारे लिए कोई न्यूज़ स्टोरी नहीं है, Zee News की टीम यहाँ तक आ गई है और एक अजीब सी एक बड़ी खुशी भी हो रही है। और जिसको आप कहते हैं कि एक, जिसको फिलोसॉफिकल टर्म्स में आप ये कहते हैं कि आप ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया से ऊपर उठ गए हैं, पूरी दुनिया से आप कट गए हैं। और यहाँ आने के बाद एक अजीब एक शांति का अनुभव आपको हो रहा है। सारी धरती, सारी दुनिया यहाँ से नीचे दिखाई दे रही है। और अगर आप मुझसे पूछो तो मेरा यहाँ पर ओम चैंट करने का मन कर रहा है कि यहाँ ज़ोर से हम ओम बोलें और वो ओम शांति की जो ध्वनि है वो इस पूरे इस घाटी में वो गूंजेगी। तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि मैं बहुत किस्मत वाला हूँ कि मैं यहाँ तक आज पहुँच पाया, मैं यहाँ तक इतना करीब से Mount Everest को देख रहा हूँ। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं एक ऐसी जगह खड़ा रहूँगा जहाँ सामने मेरे Mount Everest रहेगी। देखिए, ये है Mount Everest, जो पीछे काला पहाड़ आप देख रहे हैं, कितने करीब। इससे बेहतर और क्या हो सकता है।
तो आज भी हम आज़ाद तो ज़रूर हो गए हैं, लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो हमें आज भी अपनी गुलामी के बारे में याद दिलाती हैं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.